Hi friends, welcome back. तो फ्रेंड्स, आज का जो न्यूज़ है, वीडियो है, वो है Agni 6 को आखिर भारत पूरी दुनिया से क्यों छिपा रहा है? क्या भारत ने Agni 6 को बना लिया है? अरे वाह बाप रे, चलो तो फिर तो वीडियो देख के पता करते हैं। तो फ्रेंड्स, वीडियो शुरू करते हैं, पर उससे पहले अगर आप चैनल पर नए हो और आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से पहले सब्सक्राइब के बटन और बेल आइकन को क्लिक कर लो ताकि आपको हमारे सारे न्यू वीडियोस जैसे हम अपलोड करें उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। एंड वीडियो देखने के बाद अगर वीडियो पसंद आए तो करना लाइक और शेयर करना ये वीडियो अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ। तो चलो फ्रेंड्स, जल्दी से फटाफट ये वीडियो शुरू करें और पता करें कि ये क्या चल रहा है।
दोस्तों, भारत और चीन के बीच तनाव कई महीनों के बाद भी जारी है। भारत डर जाए इसलिए चीन ने सीमा पर बड़े पैमाने में परमाणु हमला करने वाली मिसाइलों को तैनात कर रखा है। सैटेलाइट से मिली तस्वीर से इस बात की पुष्टि भी हो चुकी है कि चीन सीमा पर मिसाइल तैनात कर चुका है। लेकिन शायद चीन भूल चुका है कि भारत डरने वालों में से नहीं है, बल्कि दुश्मन को उसी की भाषा में जवाब देने वालों में से है। चाहे वह 1962 वाला युद्ध हो जिसमें हमारे सैनिकों ने चीनी सैनिकों को उनकी औकात दिखा दी थी, या फिर 1967 वाला वह भिड़ंत जिसमें हमारे सैनिकों ने चीनी सैनिकों के लाशों के ढेर लगा दिए थे। चीन ने जिन मिसाइलों को सीमा के पास तैनात किया है वह है DS-26, DS-21। यह वह मिसाइल है जो अपने साथ परमाणु वारहेड ले जाने में सक्षम है। इस मिसाइल की मारक क्षमता 4000 किलोमीटर तक है, जो लगभग भारत के हर बड़े शहर तक मार कर सकता है। हालांकि इन मिसाइलों के जवाब में भारत के पास Agni 5 मिसाइल मौजूद है, जो चीन के लगभग हर बड़े शहर तक मार कर सकती है। हम आपको बता दें कि पिछले कुछ महीनों में भारत ने के सीरीज मिसाइलों के अलावा ब्रह्मोस सौर मिसाइल के एडवांस वर्जन के अलावा पलक झपकते दुश्मन को खाक में मिलाने वाली मिसाइल QR-SAM missile का भी सफल परीक्षण कर चुका है। दोस्तों, चीन की DS-26 और DS-21 missile की मारक क्षमता 4000 किलोमीटर तक है, जबकि भारत की Agni 5 की मारक क्षमता 5000 किलोमीटर तक है। इस मिसाइल को भारत साल 2013 में ही बनाकर सफल परीक्षण कर चुका है। लेकिन जो सबसे बड़ा सवाल है कि भारत Agni 6 का परीक्षण क्यों नहीं कर रहा है। हम आपकी जानकारी के लिए बता दें कि Agni 1 को भारत ने 25 जनवरी 2002 में बनाकर तैयार कर लिया था, जबकि Agni 2 को भारत ने 11 अप्रैल 1999 में लॉन्च किया था। Agni 3 की बात करें तो भारत ने इस मिसाइल को 7 मई 2008 में बनाकर लॉन्च किया था, जबकि Agni 4 और Agni 5 को भारत ने 15 नवंबर 2011 और 19 अप्रैल 2012 को बनाकर तैयार कर लिया था। इन आंकड़ों के अनुसार अगर हम बात करें तो भारत हर 3 या 4 सालों के बाद अग्नि सीरीज के अगले मिसाइल को बना लेता है। मगर सबसे बड़ा सवाल है कि 8 सालों के बाद भी भारत ने अग्नि 5 के बाद Agni 6 का परीक्षण नहीं किया है और न ही कोई आधिकारिक बयान आया है कि भारत ने Agni 6 को बना लिया है। लेकिन विशेषज्ञों की माने तो भारत ने Agni 6 मिसाइल को बनाकर तैयार कर लिया है, सिर्फ उसका परीक्षण नहीं कर रहा है।
ओ
लेकिन दोस्तों, सवाल यह है कि कहने को तो कोई कुछ भी कह सकता है, मगर क्या सच में Agni 6 जैसे घातक और एडवांस मिसाइल बनाने की क्षमता भारत रखता है? क्या भारत के पास ऐसी तकनीक मौजूद है जिसके दम पर भारत Agni 6 जैसी मिसाइल बनाने में सक्षम है? इस सवाल का जवाब जानने से पहले हमें यह जानना होगा कि Agni 6 मिसाइल क्या है और इसकी क्षमता क्या है। दोस्तों, जब भारत की Agni 5 मिसाइल आई थी तब पाकिस्तान से लेकर चीन तक खलबली मच गई थी।
हाँ,
एरो इंडिया 2013 में चल रही रक्षा प्रदर्शनी के दौरान DRDO के प्रमुख डॉक्टर VK Saraswat ने कहा था कि अब हम Agni 6 पर काम कर रहे हैं, जिसका डिजाइन तैयार कर लिया गया है और बहुत जल्द Agni 6 को बनाने का काम भी शुरू हो जाएगा। Agni 6 के बारे में कहा जाता है कि यह मिसाइल 6 से 8 हजार किलोमीटर तक मार करने में सक्षम होगी, जो कि एक बार में ही 4 अलग अलग ठिकानों पर हमला कर सकेगी।
वाओ, डबल हो गया। ओ
दरअसल इस मिसाइल में छोटी छोटी मिसाइलें फिट होगी, जिनकी संख्या 4 या 4 से अधिक होगी, यानी यह एक बार में 4 या 4 से अधिक ठिकानों को राख करने में सक्षम होगी। हम आपको यह भी बता दें कि Agni 6 एक ICBM यानी इंटरकॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल होगा, जो अपने साथ परमाणु वारहेड ले जाने में सक्षम होगा। अगर हम इस मिसाइल की गति की बात करें तो इसकी गति 2.5 किलोमीटर प्रति सेकंड की होगी, जो कि काफ़ी तेज गति है। दोस्तों, अब हम यह जानने की कोशिश करते हैं कि क्या भारत के पास इतनी एडवांस मिसाइल बनाने की तकनीक मौजूद है या फिर क्या भारत इस मिसाइल को बना सकता है। दोस्तों, सबसे पहली बात है कि जो देश मंगल ग्रह तक अपने उपग्रह भेज सकता है और वह भी अपने पहले ही प्रयास में, वह देश Agni 6 जैसी मिसाइल तो बड़े ही आसानी से बना सकता है, क्योंकि दोस्तों भारत के पास रॉकेट टेक्नोलॉजी पहले से ही मौजूद है।
वही मैं बोलने वाली थी। हाँ,
उसके बाद भारत के पास Agni 5 जैसी इंटरकॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल भी है। बस इसमें मॉडिफाई करके उस तकनीक से लैस करना होगा कि वह कैसे एक बार में 4 या 4 से अधिक ठिकानों पर हमला कर सकेगी। इसके लिए भी भारत के पास पहले से ही तकनीक मौजूद है। आपको याद होगा कि भारत ने एक बार में ही अंतरिक्ष में 104 सैटेलाइट को स्थापित कर एक नया कीर्तिमान हासिल कर लिया था। जब भारत एक बार में एक साथ 104 सैटेलाइट अंतरिक्ष में स्थापित करने वाली तकनीक विकसित कर सकता है तो भारत एक बार में 4 जगहों पर हमला करने वाला मिसाइल क्यों नहीं बना सकता है।
तो चार क्यों नहीं कर सकता? हाँ।
दोस्तों, Agni 6 मिसाइल का चीन के पास कोई तोड़ नहीं है।
हम्म।
पहले ही चीन भारत के Agni 5 और K4 Sagarika missile से परेशान रहता है। ऐसे में भारत ने अगर Agni 6 का टेस्ट कर लिया तो चीन के हाथ पैर फूलना कोई बड़ी बात नहीं होगी।
क्योंकि दोस्तों, अगर भारत ने Agni 6 का टेस्ट कर लिया तो भारत मिसाइल टेक्नोलॉजी में बुलंदियों पर पहुंच जाएगा। जैसा कि आपको पता है कि Agni 6 की मारक क्षमता 8000 किलोमीटर तक है और यह मिसाइल पहले अंतरिक्ष में जाकर अपने टारगेट को लॉक करने के बाद उस पर हमला बोल देता है।
और उनकी 4000।
वैसे भारत के पास पहले से ही अग्नि सीरीज की मिसाइलें मौजूद हैं जो चीन को सबक सिखाने के लिए काफ़ी हैं। अग्नि सीरीज की मिसाइलों में बैलिस्टिक और इंटरकॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल दोनों शामिल हैं। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि मिसाइलें दो प्रकार की होती हैं, क्रूज मिसाइल और बैलिस्टिक मिसाइल। कोई मिसाइलें ज़मीन से ज़मीन, तो कोई ज़मीन से हवा, कोई हवा से ज़मीन, तो कोई हवा से हवा में मार करने के लिए बनी होती हैं। हम आपको बता दें कि इन सभी प्रकार के मिसाइलें भारतीय बेड़े में मौजूद हैं। भारत के पास कम दूरी वाली मिसाइलें पृथ्वी 1, 2 और 3 मौजूद है, जबकि मध्यम दूरी तक मार करने वाली बैलिस्टिक मिसाइल Agni 1 और Agni 2 भारत के बेड़े में शामिल है। अगर हम इंटरमीडिएट दूरी की बात करें तो भारत के पास Agni 3 और Agni 4 मौजूद है। वहीं एक द्वीप से दूसरे द्वीप तक मार करने वाली इंटरकॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल Agni 5 भारत के पास मौजूद है।
अग्नि
इसके अलावा भारत इन सभी मिसाइलों को पहले से और अधिक एडवांस बनाने के लिए लगातार इन पर काम भी कर रहा है। मगर सबसे बड़ा सवाल यह है कि भारत के पास तकनीक होते हुए भी आखिर क्यों भारत Agni 6 का टेस्ट नहीं कर रहा है, जबकि भारत ने Agni 5 को कई बार टेस्ट कर लिया है।
हो सकता है कर लिया हो।
जैसा कि आप जानते हैं कि भारत ने साल 2012 में ही Agni 5 को बनाकर तैयार कर लिया था और साल 2013 से ही यह सुनने को आ रहा है कि भारत Agni 6 मिसाइल को बनाने में लगा हुआ है। अब तो कुछ विशेषज्ञों का यह भी मानना है कि असल में भारत ने Agni 6 मिसाइल को बनाकर तैयार कर लिया है, बस इस मिसाइल को टेस्ट नहीं कर रहा है। मगर सवाल यह भी है कि आखिर इस मिसाइल में ऐसी कौन सी तकनीक है जिसको छिपाने के लिए भारत इस मिसाइल का टेस्ट नहीं कर रहा है। माना जा रहा है कि भारत का यह मिसाइल अमेरिका और चीन के मिसाइल से भी घातक होगा और इसी कारण भारत अभी इस मिसाइल को दुनिया के सामने लाना नहीं चाहता है।
वाह,
मगर सवाल यह भी है कि भारत चीन सीमा विवाद के समय इस मिसाइल का टेस्ट नहीं करता है तो कब करेगा।
तो फ्रेंड्स कमाल की न्यूज है। और मैं बताऊं, मुझे तो लगता है कि टेस्ट भी कर लिया होगा छुप छुप के और बताया नहीं होगा, इस टाइप से किया होगा टेस्ट। अब हो सकता है मैं गलत हूं कि आप कहोगे इतना बड़ा मिसाइल है, मैं उसको कैसे आप छुप के कर सकते हो, पूरी वर्ल्ड ऑब्जर्व कर रही होती है, इतनी बड़ी बड़ी कंट्रीज हैं। पर मैं कह रही हूँ कुछ भी पॉसिबल है, हो सकता हो गया हो, क्या पता हमें। पर जो भी है, लग तो यही रहा है कि बन चुकी है, जैसे न्यूज भी बोल रही है कि बन चुकी है, पर शायद हो सकता है टेस्टिंग अभी ना की हो। और रीजन बोल रहे हैं कि इतना पावरफुल हो कि इवन यूएस के जो है उनसे भी स्ट्रांग हो, तो इसलिए वो अभी नहीं कर रहे हैं। तो अब देखते हैं क्या है, मतलब अभी तो टाइम ही बताएगा कि कब करते हैं और क्यों। अगर नहीं की टेस्टिंग और रेडी है तो क्या वजह है, कोई अच्छी वजह होगी, कोई स्ट्रॉन्ग रीजन होगा जिस वजह से उन्होंने अभी नहीं की होगी। या हो सकता है 100% श्योर हो कि ठीक है और जब चाहिए होगी तब हम देख लेंगे, अभी हमें करने की जरूरत नहीं है। तो डिफरेंट डिफरेंट थॉट्स हैं, अब <laughs> आप बताना आपको क्या लगता है, पर डेफिनेटली मतलब कमाल का बना रहे हैं। और जैसे उन्होंने कहा था ना, जब हम लोग इतना एडवांस हो गए हैं, इसकी स्पेस में जा रहे हैं, तो ये मिसाइल जो है जो 4 बिट साथ में करेगी वो हमारे लिए कोई इतना डिफिकल्ट बात नहीं हो सकती। तो कमाल की न्यूज थी, मजा आ गया सुनने में।
राइट, सो काफ़ी मतलब अच्छी बात है, मगर ये स्पेकुलेशन है कि क्या Agni 6 अवेलेबल है कि नहीं है। अब ये सेम बात है कि मान लीजिए जब वर्ल्ड वॉर 2 हो रही थी तो यूएस के पास एटॉमिक बॉम्ब था, मगर किसी को नहीं पता था।
हाँ, तो उसमें भी हाँ नहीं पता था।
अगर पता होता तो सब लोग अपने एटॉमिक बॉम्ब्स भी रेडी कर लेते। पॉइंट है। तो मान लीजिए एक साल पहले पता चल जाता कि यूएस ने बना लिया, टेस्ट कर लिया एटॉमिक बॉम्ब, सारे लोग फटाफट बना लेते, जापान एटॉमिक बॉम्ब कर लेता, हर कर लेता, फिर
और वर्ल्ड वॉर का जो रिजल्ट होता है वो अभी ऐसा नहीं होता जो अब हुआ हुआ है।
करेक्ट। तो उससे क्योंकि कुछ वेपन्स होने चाहिए आपके पास, अगर आपको पता है कि औरों के पास नहीं है, अगर आपको पता है औरों के पास नहीं है तो आप अभी अपना वेपन शो करके क्यों अननेसेसरी आर्म्स रेस करो कि वो लोग भी रेडी हो जाएं उस समय तक। इसलिए इंडिया ने, हो सकता है Agni 6 हो, बहुत कुछ इंडिया के पास हो, वो सब मतलब बहुत ही कैसे बोलते हैं सीक्रेट है, वो उसको बताया नहीं जा सकता। जब ऐसा हो कि वॉर होने वाली है तो या तो ये होगा कि इंडिया सीधा फायर कर देगा और दूसरा बंदा हार जाएगा वॉर, क्योंकि पता नहीं था। जैसे वर्ल्ड वॉर 2 में हुआ था कि जापान को पता नहीं था एटॉमिक बॉम्ब हिरोशिमा नागासाकी में पूरा ब्लास्ट हो गया, उन्होंने सरेंडर कर दिया इमीडिएटली, पता ही नहीं था कि इतना सुपीरियर वेपन तुम्हारे पास है। और यूएस भी कहेगा भैया हम तो वॉर में आना नहीं चाहते थे, तुमने पर्ल हार्बर में अटैक किया, हवाई में तुमने अटैक किया, तुमने हम पे अटैक किया, हमने रिस्पॉन्ड किया। तो वो भी मॉरल ग्राउंड उन्होंने रखा कि मैंने पहले तुम्हें कुछ नहीं किया, तुमने मुझ पे अटैक किया तो मैंने तुम पे किया, तुम क्या सोच रहे थे। तो फिर उन्होंने सरेंडर कर दिया। और आज तक जो है जापान के पास आर्मी नहीं है, under the protection of the US है।
तो वही
अब इसीलिए इंडिया के पास ही बहुत सारे वेपन्स हो गए जो इंडिया अभी अगर दिखा दे तो और लोग भी प्रोड्यूस कर लेंगे, तो नहीं बनाना चाहते, वो तो ये सीक्रेट हैं पूरे। जब एक्चुअली कोई वॉर होती है तब इंडिया वो डिप्लॉय करेगा और फिर दूसरी कंट्री हो सकता है सरेंडर कर दे और ऐसा कुछ हो। अब ये तो इनका पॉइंट सही था जो मैं हमेशा बोलते आया हूँ कि इसरो is the key. जैसे जैसे इसरो एडवांसमेंट कर रही है उसे क्लियर हो रहा है कि आप इसरो की टेक्नोलॉजी जो है वो वेपन्स में भी लगा सकते हैं। अगर इतने सारे जो रिकॉर्ड ब्रेक किए हैं आप, ऑफकोर्स सैटेलाइट लॉन्चिंग में तो आप स्पेस में आपको जरा सा ही निकालना है, इतनी वेलोसिटी तो नहीं चाहिए, इतनी फोर्स नहीं चाहिए निकालने के लिए। यहाँ पे एक मिसाइल को फायर करने के लिए बहुत जबरदस्त फोर्स चाहिए होगी, मगर टेक्नोलॉजी रिलीज करी है वो सिमिलर है। तो इसरो मेरे ख्याल से की है, और जैसे जैसे इसरो एडवांस हो रहा है समझ जाना चाहिए कि अंदर से वेपन्स भी उतने एडवांस हो रहे हैं। तो काफी अच्छा वीडियो था।
यस फ्रेंड्स, तो चलो फ्रेंड्स चलते हैं, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में बहुत ही जल्द। Till then take care and Bye bye.
तो अगर आप मेरे इस चैनल पे नए हो तो जल्दी से सब्सक्राइब के बटन को हिट करो और बेल आइकन को क्लिक करो ताकि आपको मेरा जब नया वीडियो मैं लगाऊं आपको उसके बारे में जल्दी से पता चल जाए।